आज मैं बना रही हूँ बर्गर और वेज पैटी के लिए मैंने चार आलू को बॉईल कर लिया है, दो गाजर और एक कप मटर, ये सब मैंने बॉईल करके रखा है। और हम अब आलूओं को अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे। आप चाहें तो इसे हैंड से भी मैश कर सकते हैं। बच्चों को बर्गर खाना बहुत ही पसंद होता है तो मैंने सोचा क्यों नहीं इसकी वेज पैटी हम घर में रेडी करते हैं और आप लोगों के साथ रेसिपी को शेयर करते हैं। यहाँ मैंने गाजर और मटर दोनों को ही आलूओं में मिक्स कर लिया है। थोड़ा सा हरा धनिया और एक हरी मिर्च मैंने बहुत बारीक चॉप करके लिया है, आप चाहें तो इसे अवॉइड कर सकते हैं। अब मैं कुछ ड्राई मसाले ऐड करूँगी। Salt according to taste, Kashmiri red chilli powder half spoon, chaat masala half spoon, black pepper half spoon से थोड़ा सा कम। इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम टू स्पून हम इसमें राइस फ्लावर के डालेंगे। आप चाहें तो राइस फ्लावर की जगह कॉर्नफ्लावर या फिर हम ब्रेड क्रम्स यूज़ कर सकते हैं। बेसिकली क्या होता है कि ये हम एक अच्छी बाइंडिंग के लिए यूज़ करते हैं। तो मैंने राइस फ्लावर इसलिए यूज़ करा है कि ये बहुत आपको एक थोड़ा सा क्रिस्पीपन भी देगा। दूसरी तरफ हम पैन में थोड़ा सा बटर डाल देंगे और थोड़ी सी चॉप्ड गार्लिक ले लेंगे, ये इसमें ऐड कर देंगे। इसको अच्छे से हम चला लेंगे, नीचे लगे नहीं। जब हमें लगे हल्का सा कलर आने लगा है इसमें, तो हम इसमें एक अनियन चॉप करके डाल देंगे। हल्का सा जब अनियन का कलर चेंज होने लगेगा तो हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। बहुत ज़्यादा देर तक इसको नहीं पकाना होता। साइड में थोड़ा देर ठंडा होने के लिए रख देते हैं, फिर हम इसे आलूओं में मिक्स कर देंगे। तब तक हम दूसरी तरफ एक घोल बना के तैयार कर लेते हैं। इसमें हमने रिफाइंड फ्लावर लिया है, मैदा दो स्पून, एक स्पून हम राइस फ्लावर लेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालते रहेंगे और एक अच्छा सा टेक्सचर जब आ जाएगा हमारा, बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं और बहुत ज़्यादा लाइट भी नहीं।
इस तरह से हमें इसे बना के तैयार करना है। ये देखिए, इसको साइड कर लेंगे और यहाँ पर हमने लिए हैं ब्रेड क्रम्स। अगर आपके पास ब्रेड क्रम्स इस टाइम रेडी ना हो तो आप ब्रेड्स को ग्राइंड कर लीजिएगा। यहाँ मैंने अनियन और गार्लिक आलू में मिक्स कर दिए ठंडे होने के बाद। सबको अच्छे से आपस में मिक्स कर लेंगे और हल्का सा ऑयल हाथ में लगा के हम इसकी टिक्कियाँ बना लेंगे। टिक्कियों का साइज़ हमें थोड़ा बड़ा ही रखना है। हम बर्गर को लगा के हम चेक कर लेंगे कि हमारा टिक्की का साइज़ बराबर आया है कि नहीं आया। देखिए टिक्की का साइज़ ये है। बर्गर से चेक करके हम इस घोल में थोड़ा सा इसको डिप कर लेंगे। अच्छे से डिप हो जाएगा जब तो हम इसे ब्रेड क्रम्स में कोट कर लेंगे। हल्का हल्का दबाते हुए हाथों से करना है जिससे कि ब्रेड जो है अच्छे से इस पर क्रम्स इस पर अच्छे से लग जाए। और ऑयल को चेक करेंगे कि अच्छे से गर्म है या नहीं, क्योंकि हमें इसे हाई फ्लेम पर ही डालना है। थोड़ा ध्यान से डालिएगा। ऑयल तेज़ गर्म है तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा, बहुत ही संभल के करिए। इसको पीछे से पलट भी लीजिएगा। और जब लगे कि इसका कलर ब्राउन हो गया है तो आप इसे बाहर निकाल लीजिएगा। देखिए कितनी ही ये क्रिस्पी बनी है। इसी तरीके से मैंने सारी टिक्कियाँ तैयार करके रख ली हैं। बहुत ही क्रिस्पी हैं ये और बहुत ही टेस्टी। आप ज़रूर बना के इसे ट्राई करिएगा। टिक्कियाँ तो हमारी बन के तैयार हो गई हैं। अब हम करते हैं बर्गर की तैयारी। अब हम बर्गर को थोड़ा सा बटर डाल के सेक लेते हैं। अपोजिट साइड से उसको सेकना है, फ्रंट साइड से सेकना नहीं है। देखिए आप, हल्का सा ब्राउन सा कलर आने पर हमें इसे उतार लेना है। देखिए हल्का हल्का सा ब्राउन कलर आया, बस हम इतना ही हमें इसे सेकना है। अब हम बर्गर पे दोनों साइड लगा लेंगे। ये मैंने सॉस रेडी करी है जिसमें मैंने मेयोनीज में थोड़ा सा ब्लैक पेपर और थोड़ा सा सॉल्ट के साथ थोड़ा केचप मिक्स करा है, तो वो दोनों साइड लगा दी है। और ऊपर से मैंने लेट्यूस रखा है और टिक्की। इस पे हम रखेंगे थोड़ी सी अनियन, टमाटो, कुकुम्बर और हम रख देंगे एक चीज़ की स्लाइस। बर्गर को बंद कर देंगे। देखिए कितना ही अच्छा बर्गर हमारा बनके तैयार हो चुका है घर पर। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करिएगा।